Hey guys, it's a Preeti and आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ student point. और आज हम University of delhi की तरफ से आए नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे जो थर्टीथ मई 2020 को पब्लिश की गई है। एंड इसमें Open book examination से रिलेटेड टोटल 19 गाइडलाइंस दी गई है। तो आइए हम एक एक करके इन सभी गाइडलाइंस के बारे में जानते हैं। बट इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए एंड आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं फॉर द लेटेस्ट अपडेट। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि Final year के स्टूडेंट्स के लिए Tentative date sheet आ गई है। Tentative date sheet का मतलब होता है टेम्परेरी डेट शीट, जिसके बिहाफ पे आपके एग्जाम्स कंडक्ट होंगे। बट आई होप जल्दी ही आपकी ओरिजिनल डेट शीट भी आ जाएगी। तो अब बात करते हैं इस नोटिफिकेशन की। सो, इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपके exam open book examination method के थ्रू कंडक्ट करवाए जाएंगे for all final semester, final year और final term students for all colleges including NCWEB and SOL also for all under graduate students. जैसे कि आप सभी को पता होगा कि थर्टीन्थ मई 2020 को University of delhi की तरफ से एक नोटिस पब्लिश की गई थी, जिसके अकॉर्डिंग एग्ज़ाम या ऑफलाइन होना था या ऑनलाइन, राइट। स्टूडेंट्स की सेफ्टी एंड हेल्थ को ध्यान में रखते हुए online examination करवाने का डिसीजन ले लिया गया है। तो आइए अब अपनी गाइडलाइंस के बारे में जानते हैं। So according to the first guideline, question paper download and answer sheet upload करने के लिए बहुत ज़्यादा इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी स्टूडेंट्स को। नॉर्मल स्पीड में भी आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर पाएंगे एंड आंसर शीट री अपलोड कर पाएंगे। सेकेंड गाइडलाइन में बताया गया है कि सभी Final year स्टूडेंट्स को फोर्टीन्थ मई 2020 को ही इन्फॉर्म कर दिया गया था बाय नोटिस कि उनके एग्ज़ाम फर्स्ट जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे। एंड ट्वेंटी नाइन्थ मई 2020 को Tentative date sheet भी पब्लिश कर दी गई थी for all final year under graduated students. जो स्टूडेंट्स पास आउट हो चुके हैं एंड उन्होंने अपना Improvement फॉर्म फिल किया हुआ है तो उनके एग्ज़ाम भी सिक्स semester के स्टूडेंट्स के साथ ही होंगे, सिक्स semester के बेस्ड पे। एंड जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी Final year में है, मीन सिक्स semester में है एंड उन्होंने Improvement के लिए अप्लाई किया हुआ है या अप्लाई करना चाहते हैं तो वो ओनली फोर्थ semester के लिए ही Improvement अप्लाई कर सकते हैं। अगला है कि अगर कोई स्टूडेंट्स अपने Open book examination के रिजल्ट से सेटिस्फाइड नहीं है तो आ, उन्हें लगता है कि अगर उनके ज़्यादा नंबर्स आ सकते हैं, ज़्यादा मार्क्स आ सकते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए Improvement भी फिल करवाया जाएगा। Improvement को दो पार्टों में डिवाइड किया गया है, दो semester में डिवाइड किया गया है, odd semester and even semester. तो स्टूडेंट्स ऑड इवन के आ, को ध्यान में रख के अपना Improvement फिल कर पाएंगे। ऑड semester के एग्ज़ाम्स जनवरी 2021 से स्टार्ट हो जाएंगे एंड इवन semester के एग्ज़ाम मई जून 2021 के से स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप Improvement फिल कर पाएंगे जनवरी और मई जून में।
नेक्स्ट है कि जितने भी Final year के स्टूडेंट्स हैं वो इंश्योर कर ले कि उन्होंने examination फॉर्म फिल कर लिए हैं, मीन्स उनके examination फॉर्म फिल हो चुके हैं। तो गाइस DU के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि आपके examination फॉर्म फिल हो चुके हैं या नहीं, क्योंकि कई बार एस ओ एल के जब बच्चे एडमिशन लेते हैं एस ओ एल में तो एडमिशन के टाइम पे ही कई बच्चों से examination फॉर्म फिल करवा लिया जाता है और कई बच्चे नहीं करते हैं। तो आप याद से ये इंश्योर कर लीजिएगा अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके कि आपके examination फॉर्म फिल हो चुके हैं या नहीं।
एंड आपका जो एडमिशन टिकट मीन्स आपका जो हॉल टिकट होगा वो कॉलेज के थ्रू आप तक पहुंचा दिया जाएगा ई मोड के थ्रू, लाइक या तो मेल कर दिया जाएगा या फिर व्हाट्सअप या टेक्स्ट मैसेज के थ्रू आपका एडमिशन टिकट आप तक पहुंचा दिया जाएगा।
सेवेंथ है कि अगर किसी स्टूडेंट्स के पास उनकी वो मेल आईडी या फिर वो कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है जो उन्होंने एडमिशन के टाइम पे रजिस्टर करवाया था, तो ये कॉलेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि सारे इन्फॉर्मेशन किसी अल्टरनेटिव मोड से लाइक ई मोड के थ्रू या फिर मैसेज के थ्रू, मेल के थ्रू या व्हाट्सएप के थ्रू आप तक पहुंचाई जाए सारी इन्फॉर्मेशन, सारे एग्ज़ाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। ठीक है। नेक्स्ट एक नंबर में आपको बताया गया है कि जिनके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है तो ऐसे स्टूडेंट्स अपने पास के common service centre means C S C में जा सकते हैं एंड अपने क्वेश्चन पेपर प्रिंट आउट करवा सकते हैं। सी एस सी एक तरह का साइबर कैफ़े होता है जो कि गवर्नमेंट के थ्रू चलाया जाता है। इंडिया के ऑलमोस्ट जगहों पे ये सी एस सी अवेलेबल है। सी एस सी की इंफॉर्मेशन जो है मैं आपको अगले नोटिस में भी प्रोवाइड करूँगी। एंड आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वो आपको examination पोर्टल से डाउनलोड करना होगा एंड examination पोर्टल की इंफॉर्मेशन आपको बाय मेल या फिर बाय एसएमएस के थ्रू आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। ठीक है। एंड टेंथ गाइडलाइन के अकॉर्डिंग अगर किसी स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम है क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन पेपर में examination पोर्टल से डाउनलोड करने में, तो वो स्टूडेंट अपने कॉलेज से बात कर सकता है, अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकता है अपने कॉलेज के साथ। ठीक है। उस स्टूडेंट को किसी भी तरह क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करवाया जाएगा, लाइक एसएमएस के थ्रू प्रोवाइड कराया जाए डायरेक्ट, या फिर मेल किया जाए या व्हाट्सअप के थ्रू प्रोवाइड किया जाए। एनी हाउ ये कॉलेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि क्वेश्चन पेपर आप तक कैसे पहुंचाना है। अगला है कि अगर कोई स्टूडेंट एबल नहीं है अपने आंसर शीट को स्कैन करके examination पोर्टल पे सेंड करने के लिए, तो वो स्टूडेंट अपने आंसर शीट को एज अ पीडीएफ भी सेंड कर सकता है बाय मेल। मेल आईडी आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी, बट आपको टाइम लिमिट को भी फॉलो करना होगा। ऐसा नहीं कि आपने अभी क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया और आप शाम में उस क्वेश्चन को मेल कर रहे हो, तो ऐसा नहीं होगा। आपको एक टाइम लिमिट दी जाएगी, उसके अंदर ही आपको वो पीडीएफ सेंड करना होगा बाय मेल। गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए।
नेक्स्ट है कि अगर किसी स्टूडेंट को कोई क्वेरी है ड्यूरिंग एग्ज़ाम तो कॉलेज स्टूडेंट के लिए एक अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर या टेलीफोन नंबर प्रोवाइड करवाएगी, जिससे स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम ना हो और अपने डाउट्स को क्लियर करने में। ठीक है? थर्टीन गाइडलाइन के अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स को ए फोर सीट साइज़ का प्लेन पेपर यूज़ करना होगा एज अ आंसर सीट ठीक है? एंड सभी सीट पे पेज नंबर डालना मैंडेटरी रहेगा स्टूडेंट्स के लिए। ठीक है? फोर्टीन में बताया गया है कि टोटल थ्री आवर्स का एग्ज़ाम होगा, जैसे कि मैंने भी आपको मेरे लास्ट वीडियो में बताया था, एंड जिसमें टू आवर्स आपको आंसर देने के लिए दिए जाएंगे, एंड जो एडिशनल आपका वन आवर रहेगा वो आपको question paper download, answer sheet scan करके अपलोड करने एक्सेट्रा के लिए दिया जाएगा। एंड जो स्टूडेंट्स दिव्यांग कैटेगरी में आते हैं, मीन्स पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हैं, उन्हें टोटल फाइव आवर्स दिए जाएंगे एग्ज़ाम के लिए। ठीक है। फिफ्टीन गाइडलाइन, इसमें बोला गया है कि सभी स्टूडेंट्स को आंसर शीट अपलोड करने से पहले अंडरटेकिंग को फिल करना मैंडेटरी होगा। मीन्स सारे टर्म्स एंड कंडीशन को अच्छे से पढ़ के आपको उस पर I agree पे टिक करना होगा, क्लिक करना होगा, तभी आप अपने आंसर शीट को अपलोड कर पाएंगे। ये अंडरटेकिंग जहाँ से आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करोगे और जहाँ आपको आंसर शीट अपलोड करना होगा वहाँ पे अवेलेबल रहेगा। नेक्स्ट है कि अगर किसी स्टूडेंट को एग्ज़ाम किसी भी रीज़न से छूट जाता है, मीन्स कि वो एबल नहीं है एग्ज़ाम देने के लिए किसी जेन्युइन रीज़न की वजह से, तो उम्मीद की जा रही है कि उनका एग्ज़ाम नए शेड्यूल के अकॉर्डिंग, नए डेट शीट के अकॉर्डिंग अगेन कंडक्ट करवाया जाएगा एंड सितंबर में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जा सकते हैं सितंबर 2020 में। ठीक है, बट अभी कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है, ये अभी ऐसी उम्मीद की जा रही है। सेवनटीन्थ गाइडलाइन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है स्टूडेंट्स के लिए। बहुत से स्टूडेंट्स के माइंड में ये डाउट्स है कि हमें नहीं आता कि कैसे क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है या फिर कैसे री अपलोड करना होगा क्वेश्चन पेपर को, कैसे अंडरटेकिंग को फिल करना होगा। तो सेवनटीन गाइडलाइन इसी से रिलेटेड है। सेवनटीन गाइडलाइन में बताया गया है कि एक्सपर्ट्स के थ्रू आपको आपका मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। इसका मतलब है कि आ, सभी स्टूडेंट को एग्ज़ाम के एक हफ्ते पहले से ही एग्ज़ाम रिलेटेड सभी चीज़ें बताई जाएगी, सिखाया जाएगा, आप लोगों को अवेयर करवाया जाएगा, लाइक क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड करना है, कैसे होगा डाउनलोड, आंसर शीट कैसे अपलोड होगा, ठीक है, एक्सेट्रा। तो इन सभी चीज़ों से रिलेटेड आपको एक हफ्ते पहले से ही अवेयर करवाना स्टार्ट करवा दिया जाएगा, मीन्स आपका मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ गाइडलाइन है स्टूडेंट्स के लिए। नेक्स्ट है कि जो स्टूडेंट जम्मू एंड कश्मीर में हैं या इसी टाइप के किसी एरिया में रहते हैं जहां नेटवर्क प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, नेटवर्क कनेक्टिविटी बहुत कम है वहाँ पे, तो ऐसे स्टूडेंट्स अपने nearest CSC common service centre में जाके क्वेश्चन पेपर का प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं, ये आंसर शीट री अपलोड भी करवा सकते हैं वहाँ जाके, एंड ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, राइट। एंड ये बात ministry of electronics and information technology government of India की तरफ से भी क्लियर कर दी गई है, ठीक है, क्लियर है आप लोगों को। एंड अगर किसी स्टूडेंट को नहीं पता कि सीएससी कहाँ है अवेलेबल, मतलब उनकी नियरेस्ट लोकेशन में अगर सीएससी उनको नहीं पता कि कहाँ अवेलेबल है कॉमन सर्विस सेंटर, तो वो ministry of electronics and information technology की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी चेक कर सकते हैं। वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपकी नियरेस्ट लोकेशन में सीएससी कहाँ अवेलेबल है, ठीक है। एंड लास्ट गाइडलाइन आपके नाइनटीन गाइडलाइन के अकॉर्डिंग यही बताया गया है कि Tentative date sheet आपकी ऑलरेडी पब्लिश्ड कर दी गई है, तो जिन बच्चों ने भी ये डेट शीट नहीं देखी है वो अपने DU के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके उसको डाउनलोड कर लें, ठीक है। एंड नोट्स में आपको बताया जा रहा है कि ये जो भी गाइडलाइंस, अ, पब्लिश की गई है ये सिर्फ Final year के स्टूडेंट्स, Final semester या Final term के स्टूडेंट्स के लिए ही एप्लीकेबल है, ओनली 19-20 के स्टूडेंट्स के लिए। एंड ये स्टेप इसलिए लिया गया है क्योंकि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक बहुत ज़्यादा स्प्रेड कर रहा है इंडिया में भी, ठीक है। सो, uh, कोई भी, uh, स्टूडेंट्स की हेल्थ और सेफ्टी को लेके रिस्क नहीं लेना चाहता है, ठीक है। ये जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई है ये इन्फॉर्मेशन आपके, uh, DU के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अवेलेबल है, W W W dot D U dot A C dot in पे आप जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। एंड आपको बताया जा रहा है कि सभी स्टूडेंट्स, आपको एडवाइस दिया जा रहा है Delhi University की तरफ से कि सभी स्टूडेंट अपने कॉलेज के टच में रहे ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे टाइम टू टाइम आपके एग्ज़ाम के रिगार्डिंग। आई होप आप लोगों को सब समझ में आया होगा, सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी आप लोगों के माइंड में कोई डाउट हो तो आप कमेंट में मेरे से पूछ सकते हैं। ये नोटिस मैंने Telegram चैनल पे भी अपलोड कर दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाके Telegram ज्वाइन कर सकते हैं एंड इसको कलेक्ट कर सकते हैं। So thanks for watching this and best of luck all.